कि इस वीडियो में मैं गिटार से रिलेटेड चीज नहीं कर रहा हूं इस वीडियो में आप लोग को एक बहुत अच्छा प्यानू का रिवीउ मिलेगा यदि आप लोग कोई प्यानू लेने का सोच रहो तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है तो चलिए इसको फटाफट अन्बॉक्स करते हैं और देखते हैं यह हमारा प्यानो किस तरीके का है तो यह मैंने जॉर्ज का प्यानो करदा था ओनलाइन एमेजॉन से इसकी प्राइस मुझे अराउंड 3850 पड़ी थी सभी डिसकाउंट को हटाने के बाद और यह जो प्यानो है वो मुझे सही सलामत मेरे घर पर डिलीवर्ड हो चुका है तो इसे फटा फट से अन्रैप करते हैं और देखते हैं अंदर में हमारा प्यानो किस तरीके का है झाल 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 तो जैसा कि आप लोग यहां देख सकते हो हमें इस keyboard की adapter देखने को यहां मिल जाती है तो इसे रखते हैं साइड में और देख लेते इसके साथ और क्या कुछ हमें देखने को मिल जाता है यहां पर हमें stand दिया गया है और यहां पर हमें एक mic देखने को मिल जाता है तो इसे फ इससे consider नहीं कर सकते हो, आप यदि माइक लेना चारे हो तो आपको एक अच्छा बजर्ट का माइक लेना पड़ेगा, इस माइक की कोई value मेरे हिसाब से तो नहीं है क्योंकि ये बहुत ही low quality की माइक अपलोपेस में मिलती है, तो अब इन सभी चीची को रखते हैं side में और तो यहां पे हमें कुछ stickers देखने को मिल जाती है, जिससे कि आप लोग easily इस keys पे आप लोग इसे प्लेस कर सकते हो, चिपका सकते हो, और यदि आप लोग beginners हो, तो आप लोग को ये बहुत ही ज्यादा help मिलेगा इससे, और यहां पे हमें एक user manual दिया गया है, जो कि आप चाओ थी से आप लोग पर सकते हो झाल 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 इस keyword में आप लोग को 61 keys देखने को मिल जाती है और इसके key quality थोड़ी decent quality की है और इसमें आप लोग को dual speaker देखने को मिल जाएगा एक left side और एक right side दोनों ही working है और यदि मैं बात करूँ इसमें song की तो इसमें आप लोग को 24 song pre-installed देखने को मिल जाता है demo song इस keyword में आप लोग को इसके keys थोड़ी decent quality की देखने को मिल जाएगी तो वहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा compromise करना पर सकता है वैसे यदि इसकी price point पे देखा जाए तो company ने काफी अच्छा keys दे दिया है इस price point पे और यहां पे आप लोग देख सकते हो बहुत सारी rhythm दी गई है जहांसे आप लोग इस से इस number को यहां पे डालके और easily उस rhythm में play कर सकते हो song को बहुत ही अच्छी sound quality तो मैं नहीं कहूंगा लेकिन decent sound quality आप लोगो यहां देखने को मिल जाएगी यहां पे कुछ और functions वगड़ा दी गई है तो आप लोग इसे देख सकते हो यहां पे इसमें आप लोग को recording का भी option देखने को मिल जाता है आप लोग easily अपने जो जो भी song इसमें play करते हो उसे record कर सकते हो recording जादे देर का होगा नहीं आप लोगो थोड़ी से time का आप लोग recording कर सकते हो और उसके बाद वो recording खुद बखुद डिलीट हो जाएगी आप लोग की तो यदि मैं आप लोग को back side यहां दिखा दू तो यहा सॉकेट दी गई है सारे चीज़ के लिए जहां पर आप लोग अलग अलग चीज़ को यहां inside कर सकते हुआ कर सकते हुआ